दोस्तों सवीलों को मेरा पड़ान दोस्तों आज काई ये ब्लोग जो है हम अपने गावा में आया है और गेहों कटने वाला है अब्देख सिकते हैं पूरा पुरु दर्शे कटने को तयार है अभी बस मसीन का इंकदर कर रहसे हैं तो प्रव मसीन कबाई तो कटें तो फिलाल तो मैं यह जो थोड़ा फिरदर है तो उससी को काटराओं दोस्ते prochain कि मसीन को कटने काट रहा हूं अभी देखते का मसीन आती है तो दोस्तो अभी बहुत देख सकते हैं धूप सुभए का टाइम है अभी नव बज रहे हैं और नव बजे का टाइम है धूप बहुत अच्छी हुई है और यहाँ काटने के लिए हवा भी थोड़ी ठोड़ी चल रही है तो दर भी लग है कि बातल ळइसर के भी दिखरые कि थी हो सकती है तो धोस्टों भाई सूच रहे की कटवाल है कि थो इन्मरी वाले मसीन आएगी तबी तो को अब दीख रहोगा उदर मशीन एक ग्रीन क्लर्ण की मसीन हो चल रही है तो उसी से कटेगा अब यह चचा आ रहा है इनको बीकाटना यह यह परशान है और सभी लोग परसान है हम भी परसान है क्योंकि जब तक ग्यों कटके अपनी घर पे नहीं आ जाएगा तब तक तो भ आपको दिखा रहे हैं देखिए है कि खम्मा है तो खम्मे की वज़े से कटर तो उसलिए मैं हाथ से काटके साब करने में दिक्कत नाओ स्वाविकागर मंगर राख वाख़ अ पटल्माय गच्पाटाय ड्टार्य अ पट वाई ना म।ल्में कुछ लोगर मंडग्श हाख वाख़ तो दोस्तों फाइनली अब देख रहें कि टाली यहां खाड़ी है और मसीन काट रहें खेट में तो अभी इसको लेंगे आपने खेट की तरफ और अपने खेट की तरफ ले आगे महां कटवाएंगे तो ट्रॉली ऐसी सिस्टम में देखे तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि ट्रॉली इसी ट्रॉली में गयों बढ़ा के मतलब कमबाइन मसीन जब काटेगी तो इसी में गिरेगा और फिर वो ले आगे आपके दर्वाजे पर गिरवा देगा तो अभी हमारे खेत म में जब चलेगी मसीन तब आपको देख लाएंगे तो बहुत तवड़ी है